क्या आपने कभी ये खूबसूरत लाइट शो विटनेस किया है? ये लाइट्स क्या कहलाती हैं? इनके बनने की क्या वजह है? और ये कहाँ कहाँ देखी जा सकती हैं? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल Explorers से। अगर आप नॉर्थ पोल या साउथ पोल के करीब हैं तो आप ये ब्यूटीफुल लाइट शो अपनी आंखों से देख सकते हैं। इन लाइट्स को अरोरा या पोलर लाइट्स कहा जाता है। 1619 एडी में एक एस्ट्रोनॉमर गैलीलियो गैलीली ने इन्हें अरोरा का नाम दिया, जिसका मतलब रोमन गॉडेस ऑफ मॉर्निंग है। अब सवाल ये है कि ये अरोरा लाइट्स बनती कैसे हैं? इसका जवाब हमारे solarsystem के एक लौते स्टार सन से मिलता है। सन फ्रीक्वेंट फ्यूजन रिएक्शन की वजह से plasma रिलीज करता है। ये plasma millions of charge particle से भरा होता है। जब ये plasma या चार्ज पार्टिकल्स बहुत तेज़ स्पीड से स्पेस में रिलीज होते हैं तो इन्हें सोलर विंड या solar storm का नाम दिया जाता है। अब ये तो थी सन की ताकत, लेकिन हमारा अर्थ भी कुछ कम नहीं। अर्थ के गिर्द एक अपनी magneticfield है जिसे मैग्नेटोस्फीयर कहते हैं। ये एक शील्ड का काम करती है हमारे प्लैनेट को हार्मफुल सोलर रेडिएशन से बचाने के लिए। जब सोलर विंड अर्थ की तरफ आती है तो अर्थ की magneticfield उसे अर्थ की एटमॉस्फेयर में आने से रोकती है, लेकिन ये मैग्नेटोस्फीयर अर्थ के नॉर्थ और साउथ रीजन में काफ़ी थिन हो जाती है, जिसकी वजह से चार्ज पार्टिकल्स अर्थ की एटमॉस्फेयर में एंटर हो जाते हैं। एंटर होने पे ये चार्ज पार्टिकल्स हमारी एटमॉस्फेयर में मौजूद गैसेस यानी ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से रिएक्ट करते हैं और इसके नतीजे में हमें ये स्पेशल अरोरा लाइट्स देखने को मिलती हैं। आप सोच रहे होंगे कि अरोरा या पोलर लाइट्स डिफरेंट कलर्स में कैसे दिखती हैं। इनके डिफरेंट कलर्स का बनना डिफरेंट फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जिनमें से एक ये कि चार्ज पार्टिकल्स कितनी हाइट पे और किस गैस से इंटरेक्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर सोलर विंड एटमॉस्फेयर में 100 टू 300 किलोमीटर्स की हाइट पे ऑक्सीजन से कोलाइड करती है तो ग्रीनिश कलर दिखता है, जो कि बहुत कॉमन देखने को मिलता है। और जब यही सोलर विंड या चार्ज पार्टिकल्स 300 टू 400 किलोमीटर्स की हाइट पे ऑक्सीजन से कोलाइड करते हैं तो ग्रीन के बजाय रेड कलर नज़र आता है, जो कि बहुत रेयर है। इसी तरह नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल्स के साथ कोलिजन या टकराव होता है तो पिंक कलर देखने को मिलता है। अगर आप नॉर्थ पोल के करीब हैं तो इन लाइट्स को aurora borealis या northernlights कहते हैं, जो Canada, Norway, Sweden, Finland, Alaska, Russia और आइसलैंड के नॉर्दर्न पार्ट्स में देखी जा सकती हैं।
और अगर आप साउथ पोल के करीब हैं तो इन लाइट्स को aurora australis या सदर्न लाइट्स कहते हैं, जो Antarctica, Chile, Argentina, South Africa, New Zealand और ऑस्ट्रेलिया में देखी जा सकती हैं। एक और मज़ेदार बात, ये एरोरा लाइट्स सिर्फ हमारे प्लेनेट अर्थ पे नहीं बल्कि Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून पे भी होती हैं। होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। अगली इंटरेस्टिंग वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।